अच्छा अर्थराइटिस के लिए किसी ने पूछा है अर्थराइटिस के अब जितने भी प्रशनाएंगे उनका एकी साथ यह उत्तर है कि अर्थराइटिस के समस्य अगर बहुत गंबीर है और डॉक्टर आपको कोई यह कह रहा है कि जी ऑपरेशन करा लो तो हाथ जोड़ कर कहता हूँ ऑपरेशन तो कभी मत कराना क्योंकि आप जिस इस्तिती में है उससे भी ज़्यादा खराब हो जाए इस हिंदुस्तान के अमरीका से उस डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर रानावत है और उसने दुनिया के सबसे अच्छे घुटने कप्स लाकर अटल जी को फिट किये हैं अटल जी को देख लीजे आप पहले तो थोड़ा चल लेते थे अब तो चलना ही बंद हो गया सिर्व वीलचेयर पर ही रह डॉक्टर बोलता ओपरेशन मत करें आप क्या करें अर्थराइटिस के लिए जो सबसे अच्छे कॉंबिनेशन बागवट्टी जी के हैं उनका उप्योग करिए उसके लिए सबसे अच्छा वो बोलते हैं चूना खाईए चूना चारी है अमलता को कम करता है ज्यादा अमलत आदमी तो एक ही ग्राम खाए चूना खाई मैथी दाना लीजिए चारी है और सबसे चारी चीज जो है वो है हार सिंगार का पेड़ हार सिंगार देखा है परिजात हार सिंगार चोटा सफेद रंग का एक फूल आता है और केसरिया डंडी होती है सफेद फूल और केसरिया डंडी बहुत तेज खुश्बू है रात को ही खिलता है रात रानी भी कुछ लोग कहते हैं हार सिंगार कहते हैं यह पेड़ के जो पत्ते हैं वो ब्रह्मांड में सबसे ज्यादा चारिये माने जाते हैं जो भी आउशदिया तो इसके पत्ते कहीं भी मिल जाएं चार-पांच पत्ते पीसिए पीस कर पानी में डालिए खूब उबालिए पानी इतना उबालिए कि थोड़ा कम हो जाए आधा रह जाए फिर ठंडा कर लीजे फिर वही पानी चाय की तरह से चुस्कियां ले लेकर सबेरे खाली पेट पीजे मैंने यह देखा है गंबीर से गंबीर अर्थराइटिस पेशेंट को हफ्ते दस दिन में ही रिलीफ कर देता है तो यह कहीं भी मिल जाए नहीं मिले तो हार सिंगार का पौधा गुडवांचरी में है तो आप थोड़े पौधे बटवा दीजे सब अपने घर में लगा लें गंबले में हो ज अची देगा जहां आपका बेडरूम है उसके पीछे जरूर लगा लीजे और उसका पत्ता आपको अर्थराइटिस से मुक्ती देगा और दोनों तरह की अर्थराइटिस और ऑस्टियो दोनों ही खतम होती है इस हार सिंगार के पत्ते से कि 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 कि